गीता के चोत्य हद्याय का मातम जय स्री नाराण जी माराद बगवान बोले हे लक्षमी जो पुरू से स्री गीता जी का पाठ करते हैं उनके सपर्ष मातर से अधम दे छूट कर मुप्ति को प्रत होता है लक्षमी जी ने पुछा हे माराद हे माराद श्री गीता जी के पाठ करने वाले को छूट कर कोई भी जिव मुक्त हुआ है तब श्री बगवान ने कहा हे लक्षमी तुमको मुक्त हुए की एक पुरातन कथा सुनाता हूं भागीर थी गंगा जी के तड़ पर एक पुरी नगर है वहाँ एक वेसनव स्री गीता जी के चोथे अध्याय का पाट की अगरता था और एक दिन वेसादू वन में गया वहाँ बेरियों के दो वरक्स थे और उनकी बड़ी चाया थी वेसादू वहाँ बैठा बैठ गया और बैठते ही उसको नित्रा आ गई एक बैरी से उसके पाव लगे और दूसरी के साथ सिर लगा लग गया वहे दोनों बैरियां आपस में कमाप कर पर थी उपर गिर पड़ी पत्ते उनके सूप गए परमेस्वर की इच्छा से वहे दोनों बैरियां ब्रामन के घर दो पुत्रियां हुई हे लक्षमी बड़े उगर पुन्यों के करने से मनुसे दे मिलती है और फिर ब्रामन के घर जनम लेकर उन दोनों लड़कियों ने तपस्या करनी आरम की जो वहे दोनों बड़ी हुई तब उनके माता पिता ने कहा हे पुत्रियों हम तुमारा विवा करते हैं तब उन दोनों ने माता पिता से कहा वहे विवा नहीं करेगी उनको अपने पिछले जनम की ख़बर थी वहे जाती में सुन्दर जनमी थी और उन्होंने कहा एक हमारे मन में कामना है प्रमेसवर वहे पुर्ण करे तब बहुत बली बात है तो उनके मन में यही था कि वह सादू जिसके सवर्ष करने से हमारी अदम दे छूट कर यह दे मिली है वहे मिले तब बहुत बला इतना विचार कर दोनों लड़कियों ने माता पिता से तिर्थ यात्रा करने की आग्या वांगी तब माता पिता ने तिर्थ यात्रा करने की आग्या दी तब उन दोनों कन्याओं ने माता पिता की चर्ण वंदना करके गमन किया तिर्थ यात्रा करती करती वे बनारस पहुंची और वहां जाकर देखा गया तपस्वी बेठा है जिसकी गरपा से हम बेरी की दे से चूटी तब दोनों कन्याउं ने चर्ण वन्दना करके विन्य करी है संत जी तहने वो आपने हमें करतात किया है तब उस तपस्विन कहां तुम कौन हो मैं तुम को नहीं पैचानता कन्याउं नहीं कहां हम आपको बैचानती हैं हम पिछले जनम में बेरियों की यूनी में थी और तुम एक दिन वन में आए और तुम गवाउत दूप लगी थी तब बेरियों के छायां तले आप बैठे थे और लंबासन होने से एक बेरी से आपके चर्ण लगे तो दूसरी से सिर उसी समय हम बेरी की दे से मुकतुई तुमारी करपा से हमारी गतिवी ओ शीरी गिता जी के चोथे हद्याय का ऐसा मातम है तब ले मन वचन करम से नित्वे पर्थि पाठ करने लगा तब शीरी नाराण जी ने खा हे अलक्षमी ये चोत्य अद्य का मातम है जो मैंने तुम्हे सुनाया है जैस्री नारणी अम्राज गिता के चोत्य अद्य का मातम समप